गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज का हमारा टॉपिक है एक्जो स्केलेटन इन पैली मॉन आज हम पैली मॉन के बाईयक अंकाल के बारे में पढ़ेंगे पैली मॉन के संपूर्ण शरीर और उसके जो अपेंडेजिस होते हैं उस पर एक कठोर और काईटीनी क्यूटीकल याने की इसका एक्जो स्केलेटन का आवरन पाया जाता है और ये चूने के लवन और स्क्लेरोटीन के जम जाने से विभिन रंगों का हो जाता है The entire body of prawn is covered by a calcareous shell or exoskeleton The exoskeleton is hardened by deposition of salts of lime and is colored with various pigments The color of the shell comes by the deposition of lime salts and sclerotene The hard pieces of exoskeleton are called sclerites which are joined by softer cuticle forming arthrodial membrane इसका जो exoskeleton है ये बहुत सारी कठोर प्लेटों का बना होता है जिने की sclerites कहते है आस पास की दो sclerites एक पतली और कोमल membrane जिसे की arthrodial membrane कहते हैं उसके द्वारा ये प्लेटे जुड़ी रहती है जिसके कारण इसकी गतियां आसानी से हो पाती है इसका जो शरीर होता है उसे हम मुख्य रुप से दो भागों में बाट सकते हैं जो शरीर का आगे वाला भाग होता है वो syphelothorex कहलता है जिसमें की head और thorax वाला पार्ट आता है इस भाग पर एक डॉर्सल प्लेट पाए जाती है और thorax जो होता है वो केरापेस के द्वारा ढका होता है इस चित्र में जिसे के हम देख सकते हैं कि पैली मौन के शरीर का जो बहारी आवरण है वो इसमें दिखाई दे रहा है और इसके शरीर के जो विभिन भाग है वो भी हम इसमें पस्ट रूप से देख सकते हैं इसके शरीर के आगे वाले भाग को सिफेला थोरसिक भाग जिसे कहते हैं वो आगे वाला भाग होता है और इसका मध्य वाला जो भाग होता है वो एब्डोमिनल भाग कहलाता है इस पर पाये जाने वाली ये जो प्लैटे होती है जिसके बारे में अभी हमने बात की थी उसके अनूसार ये दो भागों में इसे हम बाट ककते हैं ये होती है सिफेलो थोरेषिक स्क्लेराइट्स और अबडोमिनल स्क्लेराइट्स सिफेलो थोरेसिक स्क्लेराइट्स क्या होती है All the सिफेलो थोरेसिक स्क्लेराइट्स form a single large and continuous dorsal shield which extend over the head as a laterally compressed start process called the rostrum अठाथ जो सिफेलो थोरेक्स का dorsal और उसके आसपास पाई जाने वाली जो स्क्लेराइट्स है वो आपस में जुड़कर एक dorsal shield बनाती है इस dorsal shield का अगला भाग जो होता है वो dorsal plate कहलाता है और ये सिर के उपर एक प्रकार से दातेदार संदशना बनाता है जो कि rostrum की तरह आगे बढ़ जाता है rostrum के आधार के दाएबाए एक एक orbital notch होती है जिसमें की एक सवरंत संदित और गतिशील संयुक्त नेत्र यानि की compound eye यहाँ पर उपस्तित होता है प्रतिक नेत्र कोटर खांच के पीछे और नीचे दो outgrowth spine जाती है जिसमें आगे की और antennal spine और पीछे वाला जो होता है उसे हिपेटिक spine कहता है abdominal sclerides जो होती है उसमें ये उदर जो खंड होता है निकी जो abdominal part होता है वहाँ पर ये scleride एक दूसरे से separate और ring के समन संरशना होती है और ये आजपास के scleride के साथ में पतली और लचिली जो arthrodial membranes होती है उसके द्वारा चुड़ी भी होती है Each abdominal segment is covered by separate sclerides which are joined with each other by arthrodial membranes and each sclerides is composed dorsally by turgum phentally by narrow bar like plate sternum and two flap like lateral plates pleura इसमें abdominal sclerides में उपरी जो चोड़ी plate होती है उसे तर्गम नीचे की जो सकरी और transfer छड़ के समान plate होती है उसे sternum और पलो के समान पास में पार्श के plate होती है उसे pleura कहते है प्रतिक appendages अपने और के pleuron के साथ एक छोटी plate epimeron के द्वारा जुड़ावा होता है Abdominal appendages are connected with pleuron by a small plate epimeron तर्गम एंड plura of adjacent segments slightly overlap each other and this arrangement is called the imbricate arrangement अठार एक उदर खंड का जो तर्गम है Abdominal part का तर्गम और दोनो प्लूरा अपने पीछे के खंड के इन ही भागों के कुछ उपर तक चड़े रहते है यानि कि ओर लेप होते हैं और इस प्रकार की यह जो तर्गा और प्लूरा का जो arrangement है इसे imbricate arrangement कहा जाता है Two adjacent abdominal segments articulate with each other by means of a pair of hinge joints However, the hinge joints are lacking between the third and fourth segment अटार आस पास के जो abdominal part के जो pair होते हैं वो hinge joint के द्वारा आपस में जुड़े रहते हैं और इन में से एक joint दाई और दूसरा बाई और होता है इस प्रकार से ये खंड एक छोटी सी हूटी के समान अपने खंड के पीछे के एक socket में fit हो जाती है और तीसे और चोथे खंडों के बीच का ये जो hinge joint है उसमें इसका अभाव होता है और खंडों के बीच जो arthrodial membranes और जो ये joints है इनके कारण abdominal part एक दूसरे पर केवल उर्द्वादर दिशा में ही ये गतिक कर पाते हैं Two adjacent abdominal segments articulate with each other by means of a pair of hinge joint The dorsal plate and carapace are completely fused to form a continuous dorsal shield and the dorsal shield is produced in front into a rostrum which is laterally compressed and is selected At the base of rostrum on either side is an orbital notch which accommodates the stock of compound eye इससे पहले जो अपने cephalothoracic scleritis में पढ़ाता है उसमें हमने ये देखा था कि जो cephalothoracic scleritis होती ही उसमें सबसे important part होता है इसका dorsal shield ये मिलके dorsal shield बनाते हैं इस प्रकार से हमने देखा कि जो exoskeleton पहली मोन में जो exoskeleton पाया जाता है उसके दो मेन भाग है सिफेला थोरेसिक scleritis and abdominal scleritis सिफेला थोरेसिक scleritis में जो dorsal plate है वो dorsal shield और rostrum बनाती है जो रोस्टरम की तरह आगे बढ़ावा रहता है उसके अंदर ही compound आई और विबिन प्रकार की spines पाया जाते हैं स्थेटिक स्ट्स्बार कारप च्चाब चाया कास ठाँ सेंगे जाने काने जाने खुन를uoब फिर देजापाने उेकर ऑपाया जाने में अेंगे जाने लिब लिवड Bille Weid नापने जाने लिवठ सार टेल लिवडमने बेगे विरालb 002 और abdomen part में हमने देखा कि in the abdomen each segment has a dorsal turgum और turgide which is broad and curved a narrow ventral sternum is sternite और each side is a pleuron formed from the turgum on each side or in the thorax and abdomen in the pleuron is joined to appendages by an epimerone which is part of the pleuron thank you